और चुनाव खत्म होने के बाद दोनों ही दल अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं। उज्जैन संभाग की उनतीस सीटों पर बीजेपी जीत का दावा ठोक रही है। तो वही बंसल न्यूज से खास चर्चा में बीजेपी प्रदेश उपाध्यक्ष जीतू जिराती का कहना है कि इस बार कांग्रेस का यहाँ से सफाया हो जाएगा।
को लेकर इम्तिहान की घड़ी बीत चुकी है और अब नतीजों की बारी है, लेकिन मालवा निमाड़ में होगा क्या, क्योंकि इसे ही सत्ता की चाबी कहा जाता है और कहा जाता है कि मालवा निमाड़ में जिस पार्टी ने अपना दबदबा कायम किया उसके लिए सत्ता की राह आसान भी हो जाती है। लेकिन इसी बीच में मालवा के महत्वपूर्ण सीटों पर जिम्मेदारी संभाल रहे मध्य प्रदेश भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष जीतू जिराती इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, जिनके पास उनतीस सीटों की जिम्मेदारी थी मालवा क्षेत्र की। सीधे बातचीत करेंगे। जिराती जी, सबसे पहले तो कड़ी मेहनत है, कहा जाता है मालवा निमाड़ सत्ता की चाबी है और आप मालवा में बड़ी जिम्मेदारी संभाल रहे थे प्रभारी के तौर पर, क्या कुछ दिख रहे हैं? कल वोट तो हो चुका है, लेकिन अब बीजेपी कितनी कॉन्फिडेंट है?
देखिए पीयूष भाई, मैं आपका धन्यवाद देता हूं और विशेष करके आपके चैनल के माध्यम से, क्योंकि बंसल न्यूज़ और बंसल चैनल अपने आप में एक विश्वसनीयता से भरा हुआ है। आपके माध्यम से मैं सबसे पहले मध्य प्रदेश की जनता को दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूं और उनके उत्साह के प्रति, उनके उमंग के प्रति और जिस पर्व के रूप में उन्होंने लोकतंत्र के इस चुनाव को लिया है, मध्य प्रदेश में निश्चित रूप से ये ये नतमस्तक करने जैसा है। जनता ने इस चुनाव को बहुत हाथों हाथ लिया है, दिल से लिया है, मन से लिया है और स्पष्ट उनके चेहरे से, उनके हाव भाव से, उनके मिलने से ये समझ में आ रहा था कि फिर से मध्य प्रदेश में प्रचंड बहुमत से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है। दूसरी बात आपने पूछा कि मालवा निमाड़ क्षेत्र में क्या परिस्थिति रहेगी, उज्जैन संभाग के उनतीस सीटों के बारे में आपने मुझसे जानना चाहा। मैं आपको बहुत जिम्मेदारी के साथ ये बात कह सकता हूँ कि अभी उज्जैन संभाग के जो हमारे आठ जिले हैं, उज्जैन, नागर, शाजापुर, नीमच, मंदसौर, रतलाम, यहाँ पर बीस सीटें भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में अभी थी। हम लोग लगभग 25 से 26 सीटें जीतेंगे इस बार। और जब चुनाव के पहले तक लगातार हम कैंपेन में थे, प्रचार में थे, तो जब हम शुरुआती दौर में उतरे थे तब कहीं ना कहीं, क्योंकि कांग्रेस भी एक राजनीतिक दल है, तो लग रहा था कि कहीं ना कहीं टक्कर होगी, मज़ा आएगा, वो सब कुछ होगा। लेकिन जैसे जैसे हम धीरे धीरे चुनाव की तरफ बढ़ते गए, कांग्रेस कहीं पर नज़र नहीं आई। और कांग्रेस नज़र नहीं आने के कारण फिर मुझे लगा कि इसका पता तो चलना चाहिए कि कांग्रेस क्यों नहीं दिख रही है इस ज़मीन पे। तो उसका कारण ये भी एक बड़ा था कि जनता कांग्रेस के मूड में ही नहीं थी। जब भी कांग्रेस के नेता, कांग्रेस के लोग जब भी इनके बीच में गए तो जनता ने उनको एकदम रस्ते कर दिया, चलते कर दिया।
आप रतलाम शहर की अगर हम बात करें, एक तरफा चुनाव है। रतलाम ग्रामीण की अगर हम बात करें, एक तरफा चुनाव है। हम जावरा की बात अगर करें, कहीं पर भी अगर जाओगे आप, उज्जैन दक्षिण, उज्जैन उज्जैन ग्रामीण का जो एक उत्तर का भाग आता है, दक्षिण की बात करें, आगर की हम लोग बात कर लें, देवास की पांच सीट है, आप लिख लो कि पांच की पांच सीटें भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जाने वाली है।
चलिए, जीतू जिराती हैं और बेबाकी के साथ में अपनी बात रखते हैं। अब देखना ये होगा कि दावों में कितना दम है। उनतीस सीटों पर जमकर पसीना बहा है और मालवा निमाड़ जिसे सत्ता की चाबी कहा जाता है, वहां पर बीजेपी क्या कुछ कमाल कर दिखाती है, ये तीन दिसंबर को यहां पर साफ हो जाएगा। जितेंद्र मकवाने के साथ पीयूष पारे, बंसल न्यूज, इंदौर।
और बात अब छत्तीसगढ़ की, जहां पीसीसी चीफ दीपक बैज ने बयान दिया है। समीक्षा बैठक पर हुई शिकायतों को लेकर उन्होंने कहा कि कुछ शिकायतें आई हैं, प्रत्याशियों जिला अध्यक्षों ने शिकायत की है और शिकायतों को पार्टी ने गंभीरता से भी लिया है। शिकायतों का परीक्षण हम कराएंगे, यदि कुछ गलत पाया जाता है तो कार्रवाई भी की जाएगी।
हाँ, कुछ शिकायतें भी आई है, कुछ प्रत्याशियों ने शिकायत की, कुछ जिला अध्यक्षों ने शिकायत की, इस तरह शिकायतें आई है। तो उन शिकायतों को भी पार्टी ने गंभीरता से लिया है और आने वाले समय में उन शिकायतों पर कुछ परीक्षण कराएंगे, जांच कराएंगे और निश्चित रूप से उसमें गलत अगर पाया जाता है तो कार्रवाई करेंगे।
और।